शिमला के कुसुम्टी स्थित श्री लक्षमी नारायन मंदिर में 64 वे स्थापना दिवस के मौके पर हवन यग्य का आयोजन किया गया जिसमें एक्षेत्र के लोगों की सुक समरीधी की कामना की गई शिम्बला के कुसूंप्टी स्थित श्री लक्षमी नारायन मंदीर का 64 वा स्थापना दिवस धुमधाम से मनाया गया इस तोरान मंदीर में विशेश पूजा अर्चना की गई स्थापना दिवस के मौके पर नगर निगम शिम्बला के पूर्व उकमापाउर और कुसूंप्टी मंदीर सनातन धर्म सभा के अध्यक्ष राकेश शर्मा विशेश रूप से मौजूद रहे राकेश शर्मा ने कहा कि आज हर्ष की बात है कि मंदीर अपनी स्थापना के बाद 65 वे वर्ष में प्रवेश कर चुका है उन्होंने कहा कि 64 वर्ष पूर्व जब इस मंदीर की नीव रखी गई थी तब क्षेतर के जनसंख्या ज्यादा नहीं थी लेकिन उस समय स्थानिय लोगों और बुजूर्गों के सहयोग से ही मंदीर बनाया गया और आज मंदीर का भव पे भवन बनकर तैयार हो चुका है ये सब ईश्वर की कृपा और स्थानिय लोगों के सहयोग से ही संभव हो पाया है कि जो अभी त्यारी कर रहे हैं और ये हबन बसे कुछी किशनों में हबन शुरू होने जा रहा है सभा आज जो 65 में वर्षमेशी लक्षमी नाइन जी का ये स्तापना जी पस यहां पर आगे बढ़ रहा है इसमें सभा के सभी समयानी सदसे हमारे साथ सभा में मजूद हैं इसमें इसमें जो है हमारे ब्रिस्ट एड़ोकेट सुरेश चंद शर्मा जी भी आ चुके हैं और कमर्णे शर्मा जी जो हमारे पूर में परधान रहे हैं, सुदर्षण अजाज़ जी जो हमारे पूर परधान भी रहे हैं, यह भी इस टेम मंदर में मजूद हैं। मतलसवा के तमाम सदस्य मिल जूल कर इस कारे को करते हैं और ये मंदिर जो बना है पुराने बजुर्गों के सिहुक से उन्होंने जगा जगा से लाकर उस तेम जो है चंदा एकठा किया क्योंकि उस तेम बजार इतना ज़्यादा बड़ा होता नहीं था तो हर जगा से जाके ये लोग जो हमारे बजुर्गों ने इसमें जो सभी ने मिल जूल के एक स्थान हमें आज यहां पे दिया है और ये स्थान अपने आप में परतक्ष है यहां पे सचे मन से जो भी इसी लक्षी नयान जी के दरवार में आता है उसकी मन के मुरादें लक्षी नयान जी हमेश ब्यूरो रिपोर्ट सीटी चैनल शिम्ला